Hello friends, welcome, myself Gaurav Rajwade and मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारे क्लासेस में, that is 21 bit education private limited में। आज आपके लिए मैं क्या लेके आया हूँ, देखो रोटेशनल डायनामिक्स का एप्लीकेशंस ऑफ centripetal force बाकी है। बहुत ही important and pure conceptual topic है। प्रोसीजर है इस सारे प्रूफ्स के लिए या एक्सप्रेशंस के लिए, तो प्रोसीजर पहले देख लो कैसे डील करना है, क्या करना है, और सिचुएशन में स्टोरी भी है तो आराम से हमें समझ में आ जाएगा। फर्स्ट एप्लीकेशन है actually bankingofroad, but हमें डायरेक्टली बैंकिंग के ऊपर नहीं जाना है, तो तीन स्टेप में जाना है। Third step is banking, but first step देखो क्या है, साइकिल वर्टिकल है, साइकिलिस्ट है, स्ट्रेट जा रहा है ऑन फ्लैट कर्व रोड। अभी देखो पुराने ज़माने में पहले फ्लैट रोड पहले बनते थे, बाद में टेक्नोलॉजी आया और वो बैंकिंग बैंकिंग ये सब चीज़ आया। मेरे ख्याल से अभी जो लेक्चर्स देख रहे हैं उन बच्चों को भी शायद से बैंकिंग मतलब क्या पता नहीं होगा, उनको बैंक मतलब सिर्फ मनी ओरिएंटेड कुछ तो ऐसा ही लग, ऐसा नहीं होता। देखो क्लास, आप टर्निंग्स पे कभी रोड पे नीचे उतर के देखना कि टर्निंग्स पे रोड थोड़ा सा टिल्ड होता है, इंक्लाइंड होता है, और आप सबसे बेस्ट वे उस रोड पे सो जाओ एंड देख लो। बट समझो आपको लगा नहीं यार गंदा रोड है, ऐसे कैसे सो जाएँगे, तो पानी का बॉटल लो एंड उस रोड पे पानी डालो, वो ऐसा स्लोप की तरफ जाते हुए दिखेगा, तो वहाँ से आराम से आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ बाबा ये इंक्लिनेशन है। तो उस इंक्लिनेशन को बेसिकली बैंकिंग बोलते हैं, banking angle. Is that clear to you? तो ये हो गया बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ बैंकिंग। अब यहाँ पे स्टोरी कहाँ से स्टार्ट होता है देखो, पुराने ज़माने में पहले फ्लैट रोड थे, साइकिल थी, तो साइकिल से समझो कुछ डिस्टेंस कवर करने के लिए दो घंटे लग रहे थे, तो दो घंटा मतलब बहुत ही ज़्यादा हो रहा था। तो उसके साथ एक्चुअली कैसे सिनारियो देखो, इस कर्व फ्लैट रोड पे अगर साइकिल से मुझे जाना है तो कुछ मैक्सिमम स्पीड रहेगा कि बाबा उस मैक्सिमम स्पीड तक ही मैं टर्न मार सकता हूँ, उसके ऊपर गया तो शायद से मैं स्किड हो जाऊंगा। तो वो मैक्सिमम स्पीड कैसे कैलकुलेट करना है वो पहले हमें देखना है। Is that clear to you? तो पूरा कंसंट्रेशन कर लेते हैं, पहले डायग्राम को अच्छी तरह से समझ लेते हैं क्लास। ये साइकिलिस्ट है, तो साइकिलिस्ट का वेट है वो डाउनवर्ड एक्ट होगा। तो देखो हाँ क्लास, वेट डाउनवर्ड, वेट मतलब कौन सा फोर्स? Mg force. तो ये देखो सेंटर ऑफ ग्रेविटी से मैं वेट को ऐसे डाउनवर्ड दिखाया, this is what mg force. अब कांटेक्ट हो रहा है और कांटेक्ट के परपेंडिकुलर नॉर्मल रिएक्शन होता है, तो यहाँ पे देखो सीट पे बैठा होगा तो परपेंडिकुलर नॉर्मल रिएक्शन होगा, that is what capital N. और हमने देखा था लास्ट लेक्चर में कर्व रोड पे जब साइकिल जा रहा है तब प्रोवाइड कौन कर रहा है? Necessary centripetal force. देखो कर्व रोड पे जा रहा है मतलब क्या है? सर्कुलर मोशन हो रही है, और सर्कुलर मोशन का सबसे बड़ा the biggest hero कौन है? Centripetal force. मतलब यहाँ पे कोई तो Centripetal Force प्रोवाइड करना चाहिए, तो इन दिस केस कौन प्रोवाइड करेगा? तो friction between tyre and road. So ये हो गया Centripetal Force प्रोवाइड करने वाला force, that is what frictional force. तो फ्रिक्शनल फोर्स को मैं एफ आर बोल दूं। अब ना एक सबसे कॉन्सेप्चुअल डाउट है, देखो क्लास, ये एफ आर मैंने इस साइड ही क्यों लिया? ये ना बहुत सारे बुक्स में इसका एक्सप्लेनेशन ही नहीं है। तो अपना नया पीडीएफ आया है, रीड करके देखो इसका एक्सप्लेनेशन है क्या कि बाबा लेफ्ट साइड क्यों डायरेक्शन लिया है फ्रिक्शनल फोर्स का। एंड प्लीज मुझे कमेंट करके बता देना कि वेदर there is explanation और नॉट। अब मैं आपको एक रीजन बता देता हूं, हमें वी मैक्स का फॉर्मूला चाहिए। क्या? वी मैक्स का मतलब maximum speed on curve road हमें निकालना है। अभी कॉमन सेंस की बात देखो, कर्व रोड पे मैक्सिमम स्पीड से जाएंगे तो साइकिल या व्हीकल आउटवर्ड से जाएगी या इनवर्ड से जाएगी? फास्ट मैक्सिमम स्पीड से जाना है तो हम लोग आउटवर्ड से जाते हैं ना, मतलब टेंडेंसी कहां पे है साइकिल की? आउटवर्ड जाने की। एंड फ्रिक्शनल फोर्स क्या होता है? Opposite to tendency. तो यहां पे जो भी टेंडेंसी आउटवर्ड जाने का, तो frictional force exactly opposite direction में होगा। Is that clear to you? इसीलिए हमने फ्रिक्शनल फोर्स को इन दिस केस कैसा लिया है? इनवर्ड या लेफ्ट साइड। बट अगर हमें पूछा होता कि मिनिमम स्पीड क्या होगा तो हम क्या करते थे? आउटवर्ड लेते थे। Is that clear to you? वो जो मिनिमम स्पीड वाली केस है ना, वो यहां पे हम डेफिनेटली लेंगे, because inclination में वो मिनिमम वाला कॉन्सेप्ट आएगा। Is that clear to you? Flat road पे मिनिमम का कुछ नहीं, कार एट रेस्ट रह सकती है 0 किलोमीटर पर आवर से। Is that clear to you? तो ये हमारा हो गया एफ बी डी।
अब एफबीडी होने के बाद ना दो स्टेप्स होता है, मतलब दो इक्वेशन लिखना होता है, एक बैलेंस इक्वेशन एंड एक प्रोवाइड इक्वेशन। बैलेंस इक्वेशन मतलब क्या, यहाँ पे देखो ना, normal reaction balances what, mg force. तो नॉर्मल रिएक्शन mg force को बैलेंस कर रहा है एंड नेसेसरी centripetal force कौन प्रोवाइड कर रहा है, so that is what frictional force. तो वो हमें लिखना है। तो पहले क्या होगा, बैलेंस इक्वेशन, वो क्या होगा, N is equal to mg and second क्या होगा, प्रोवाइड इक्वेशन। कौन प्रोवाइड कर रहा है necessary centripetal force, F R. So we can say F R. F R का फॉर्मूला क्या होता है, म्यू एस इंटू एन। क्या क्या क्या, mu S, static coefficient of friction into normal reaction, जितना भी लोड होगा। So mu S into N, that is what frictional force, provide what necessary centripetal force. Centripetal force के हमने तीन फॉर्मूले देखे थे, यहाँ पे मैक्सिमम स्पीड चाहिए तो मैं क्या ले लूंगा, M V square by R. Is that clear to you? This is what our equation number 2। अब प्यार से देखो क्लास, हम प्यार से इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 से अगर मैंने डिवाइड कर लिया, इक्वेशन 2 डिवाइड बाय इक्वेशन 1, तो ये एन एन तो कैंसिल हो जाएगा। Is that clear to you? तो बचेगा क्या, mu S is equal to M M get cancel, V square upon R G. तो यहां से v is equal to का फॉर्मूला क्या मिला, v is equal to under root mu S into R G. So this is what max का formula, V max is equal to कितना। अब ऐसा डेरिवेशन हमारे बुक में होता था, अब यहां पे क्या नहीं समझ में आता, देखो M V square by R, M V square by R ऐसा लिखा है और अचानक लास्ट मोमेंट पे क्या लिख दिया, V max is equal to. तो ये वी मैक्स कहां से आया, थोड़ा सा सोचोगे। अभी देखो मैं बता देता हूं हमें, हमने क्या डायलॉग क्या मारा। देखो प्रोवाइड इक्वेशन में हमने क्या बोला कि frictional force provides necessary centripetal force, मतलब सप्लाई डिमांड समझता है, डिमांड है, देखो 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 एग्जाम है आपकी 100 मार्क्स की, 40 मार्क्स को पासिंग है, मतलब क्या नेसेसरी मार्क्स कितने चाहिए, 40। इसका मतलब ऐसा होता है क्या सारे बच्चे 40 लाते हैं? नहीं ना, 40 के ऊपर लाया तो भी अच्छी बात होती है ना। So it's a necessary centripetal force, मतलब कम से कम कितना लगने वाला है तो M V square by R, but friction, frictional force है वो उससे ज्यादा भी तो दे सकता है। मतलब एक्चुअली यहाँ पे इक्वल साइन नहीं होनी चाहिए, यहाँ पे क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन और equal to. Is that clear to you?
अब देखो ये n यहाँ पे सब्स्टिट्यूट किया, मैं यहाँ पे आपको डेरिवेशन करके दिखाता हूँ। अब ये n m g का वैल्यू यहाँ पे पुट किया तो क्या मिल जाएगा, mu s into m g is greater than और equal to m v square by r. M M get cancel, ये आर यहाँ पे आ जाएगा तो क्या बच जाएगा, mu s into R g is greater than और equal to v square. Square root ले लिया तो क्या मिल जाएगा, v is less than और equal to under root mu S R G. अब इसका मीनिंग क्या होता है, देखो ना यार, ये तो सिंपल एक्सप्रेशन हो गया, x is less than और इक्वल टू 5। इसका मीनिंग क्या है, x is less than और इक्वल टू 5 मतलब क्या, x का मैक्सिमम वैल्यू क्या आने वाला है, 5। So x max is equal to क्या हो गया, 5। तो वैसे ही यहाँ पे v max is equal to क्या हो गया, under root mu S R G. Is that absolutely clear to you? देखो मैंने एकदम टेक्निकल डिटेल्स आपको बता दी है, क्योंकि इसमें ना डायरेक्टली अपने को बुक में अगर एक्सप्रेशन देखेंगे तो ये मैक्स कहाँ से आया, कैसे समझा वगैरह कुछ समझ में नहीं आएगा। सो यहाँ पे अच्छी तरह से समझ के लो एंड then आपका टेक्स्ट बुक रिफर कर लेना। Is that clear to you class? तो फर्स्ट केस एब्सोल्युटली क्लियर है। क्या थी, फ्लैट कर्व रोड था एंड साइकिल भी वर्टिकली थी। अब यहाँ पे इशू क्या आ रहा है देखो, ये जो Vmax है depends on what mu S, mu S is a coefficient of friction, static friction we can say, but वो डिपेंड किसके ऊपर होता है, so it depends on atmospheric conditions also. देखो देखो फॉर एग्जाम्पल मस्त रोड है, सनी डेज होते हैं, समर के डेज होंगे, तभी उसका म्यू एस का वैल्यू अच्छा खासा रहेगा, बट रेनी सीजन में उसके ऊपर मड वगैरह रहेगा तो क्या होगा, म्यू एस की वैल्यू ड्रास्टिकली कम हो जाएगी, या ऑयल का लेयर उसके ऊपर होगा तो म्यू एस की वैल्यू बहुत ही कम हो जाएगी। तो म्यू एस की वैल्यू ड्रास्टिकली कम हो गया तो वी मैक्स का भी तो वैल्यू चेंज हो जाएगा ना। So this is not suggested कि बाबा इस वी मैक्स के ऊपर डिपेंड्स मत रहो। क्यों? Because it depends on mu S and mu S is depending on external condition. तो दूसरा क्या वे है, तो सेकेंड वे is cyclist बहुत ही स्मार्ट था, चलो ठीक है मुझे फ्रिक्शन के ऊपर डिपेंड नहीं रहना है, तो उसने क्या सोचा कि मैं कर्व रोड पे, देखो हम लोग ये हमारी भी रेगुलर प्रैक्टिस है, कर्व रोड पे टर्निंग पे हम साइकिल चलाते समय थोड़ा सा टिल्ट कर देते हैं, अरे आपने यार मोटो जीपी वगैरह वो सब देखा होगा ना, उसमें देखो यार जोर जोर से जाते हैं वो बाइक लेके जोर जोर से जाते हैं एंड वो कितना टिल्ट करते हैं, वो कुछ स्टाइल बिल नहीं मारते, बेसिकली उनको शार्प टर्न लेना रहता है मैक्सिमम स्पीड पे, इसीलिए वो सब बेंडिंग बेंडिंग करते हैं। अरे बहुत खतरनाक है बाबा, थोड़ा भी बेंडिंग रॉन्ग हो गया तो मर भी सकते हैं। Are you getting me class? तो वो स्टाइल नहीं मारते, उनका देख के हमें स्टाइल नहीं मारना है। Is that clear to you class? तो ये केस हमें अभी समझनी है कि इन this case जब हम टिल्ड होंगे या बेंड होंगे तब वीमैक्स का फॉर्मूला क्या आएगा। Is that clear to you? यहाँ पे हम फ्रिक्शन को कंसिडर नहीं कर रहे। तो यहाँ पे देखो mg force नीचे एक्ट होगा, मतलब क्या डाउनवर्ड फोर्स रहेगा, यस और नो क्लास? तो mg force downward दिखा दिया। अब देखो कांटेक्ट कैसे, इंक्लिनेशन पे है ना कांटेक्ट, तो नॉर्मल रिएक्शन कहाँ पे होगा, परपेंडिकुलर टू कांटेक्ट, मतलब नॉर्मल रिएक्शन यहाँ पे आ जाएगा। And this is what very very essential step. कितने सारे बच्चों को ना ये नॉर्मल रिएक्शन परपेंडिकुलर होगा वो समझ में ही नहीं आता, वो सी प्रीवियस केस जैसा ही नॉर्मल रिएक्शन दिखा देते हैं। तो ये समझ में आ चुका है। अब यहाँ पे देखो ये थीटा है, तो डेफिनेटली ये भी एंगल क्या होगा, थीटा होगा ना। तो n को मैं रिजॉल्व कर देता हूँ, ये थीटा का एडजेसेंट कंपोनेंट है, मतलब this is what n cos theta and this is what opposite वाला कंपोनेंट है, इसीलिए मैं इसको क्या बोल दूंगा, n sin theta. अभी प्यार से देखना क्लास, ये n cos theta और mg opposite to each other है, मतलब मैं एक डायलॉग मार सकता हूं बैलेंस इक्वेशन वाला, n cos theta balances what, mg force। तो जल्दी से बैलेंस इक्वेशन कर देंगे। हमें फाइंड क्या करना है, फिर से Vmax को ही फाइंड करना है। तो फर्स्ट बैलेंस इक्वेशन क्या आ जाएगा क्लास, कौन किसको बैलेंस कर रहा है, n cos theta what balances mg force. And provide equation, provide equation मतलब क्या होता है, नेसेसरी Centripetal Force कोई तो प्रोवाइड करना पड़ेगा ना बेटा। कर्व रोड पे अगर साइकिल जा रहा है मतलब क्या, सर्कुलर मोशन में है, सर्कुलर मोशन फिर से वही डायलॉग, सबसे बड़ा the biggest hero कौन है, Centripetal Force, तो कोई तो प्रोवाइड करेगा। So in this case provide equation कौन देगा क्लास, n sin theta, जो टुवर्ड सेंटर, देखो ये सर्कल होगा तो टुवर्ड सेंटर कौन जा रहा है, n sin theta, तो that is only the centripetal force no. So n sin theta provides necessary centripetal force. अब यहां पे मैं इक्वल बोलूं या ग्रेटर देन और इक्वल टू बोलूं, कॉन्सेप्चुअली लिखना है तो ग्रेटर देन और इक्वल टू लिखना चाहिए class. Are you getting me class? And bookish manner में लिखना है तो इक्वल टू लिख देना। Is that clear to you? मेरे हर एक बच्चे को ये कॉन्सेप्चुअली समझा है।
नेक्स्ट क्या करना है देखो, equation two divide by equation one करेंगे तो क्या हो जाएगा, साइन। अभी मैं ना कॉन्सेप्चुअली बता दिया हूं तो बुकिश मैनर में ही जाता हूं, सो किसी बच्चों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। So equation two divide by equation one किया तो एन एन कैंसिल हो जाएगा, sine upon cos is tan theta, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम एम गेट कैंसिल, और फिर से प्रीवियसली जो एक्सप्रेशन मिला था V square upon R G वही मिलेगा। Is that clear to you? So V is equal to क्या मिलने वाला है, that is what V max, no, V max is equal to R G tan theta, और वो भी रूट में। So this is what my formula R G tan theta. तो ये केस और ये केस डिफरेंस समझ में आ गया। यहाँ पे म्यू एस है ही नहीं, वो इंक्लिनेशन के ऊपर डिपेंड कर रहा है ना वी मैक्स का formula. Are you really getting me class, is that clear to you? पक्का समझ में आया है? ओके, अब देखो क्लास, अब साइकिल वगैरह बेंड बेंड हो सकता है, ठीक है, बट मेरा फोर व्हीलर होगा तो क्या करूं? अब मैं कोई रजनीकांत तो नहीं हूं कि बाबा फोर व्हीलर को मैं टिल्ड वगैरह कर दूं। Is that clear to you? तो क्या कर सकते हैं? तो देखो सीधी उंगली से घी नहीं निकल रहा था ना, तो हमने ना क्या कर लिया, उंगली को ही टेढ़ा कर दिया। मतलब क्या किया, रोड पे कार को तो बेंड नहीं कर सकता, तो हमने क्या कर लिया, सिविल इंजीनियरिंग वालों ने क्या कर लिया, रोड को ही थोड़ा सा बेंड कर दिया। Is that clear to you? Smart solution है बाबा। तो इस केस में हमें ना दोनों एस्पेक्ट देखने हैं, फ्रिक्शनल फोर्स भी लेना है एंड इंक्लिनेशन भी कैसे कंट्रीब्यूट करता है वो भी देखना है। Is that clear to you? देखो क्लास, ये सबसे इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है, that is what banking of road वाला। अब यहाँ पे डायग्राम को बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि डायग्राम जिस बंदे का करेक्ट है उसका एक्सप्रेशन तो करेक्ट आने ही वाला है। Balance equation, provide equation, that's it. तो डायग्राम अच्छी तरह से देखो क्लास, ये mg force downward act करेगा and perpendicular to the contact, मतलब ये इस डायरेक्शन में नॉर्मल रिएक्शन होगा। यस और no class, are you really getting me? अभी प्यार से देखो क्लास, फ्रिक्शनल फोर्स कैसे होगा? मैक्सिमम मतलब आउटवर्ड कार जाएगी, तो फ्रिक्शनल फोर्स कहां पे एक्ट करेगा? Opposite to intention. Intention car का कहां पे होगा? आउटवर्ड ना। मैक्सिमम स्पीड से अगर टर्न मार रहे तो हम लोग आउटवर्ड से ही ले सकते हैं ना, तो frictional force opposite to intention मतलब ये एफ आर होगा, येस और नो क्लास। अभी प्यार से देखो, ये एंगल थीटा है, इस लाइन का ये लाइन परपेंडिकुलर आएगा, इस लाइन का ये लाइन परपेंडिकुलर, एंड ये लाइन का ये लाइन परपेंडिकुलर, मतलब दो लाइन के बीच में एंगल थीटा है तो उनके परपेंडिकुलर के भी बीच में एंगल थीटा ही होना माँगता है, यस और नो क्लास। तो यहाँ पे देखो एन और ये क्या है, थीटा का एडजेसेंट, मतलब ये फिर से क्या बन जाएगा, एन कॉस थीटा बनेगा, वेयर एज ये कंपोनेंट क्या बन जाएगा क्लास, एन। देखो ना अपोजिट है ना थीटा के, तो एन sine theta. Similar fashion में मैं फ्रिक्शनल फोर्स को भी रिजॉल्व कर दूं। ये देखो जेड वाली प्रॉपर्टी, अल्टरनेटिंग एंगल से ये एंगल थीटा बन जाएगा। सो ये फोर्स क्या हो जाएगा, थीटा के एडजेसेंट है मतलब एफ आर कॉस थीटा, और ये वाला कंपोनेंट मतलब अपोजिट वाला है मतलब F R sine theta. Is that clear to you? देखो ये डायग्राम बन जाती है ना तो कुछ सब में कुछ दम नहीं है बाद में, सिर्फ बैलेंस प्रोवाइड, बैलेंस प्रोवाइड करते बैठना है। तो देखो फर्स्ट बैलेंस इक्वेशन हमें क्या फाइंड करना है, वी मैक्स का एक्सप्रेशन फाइंड करना है। तो फर्स्ट बैलेंस इक्वेशन क्या होगा, कौन किसको बैलेंस कर रहा है बच्चा? अरे कौन किसको बैलेंस कर रहा है, प्यार से देख के बोलना, रॉन्ग नहीं बोलना है। N cos theta balances what, only M G? No, along with M G किसको, एफ आर साइन थीटा को भी तो कर रहा है ना, यस और नो। सो मैं कैसे एक्सप्रेशन लिख रहा हूं देखो, N cos theta is equal to balances what, F R sine theta plus M G. तो मैं ऐसा कर सकता हूं, ये एफ आर साइन थीटा को यहां पे लेके आ जाता हूं। So minus F R sine theta is equal to M G. This is what my first expression. Are you really getting me class? Second expression क्या बन जाएगा, बैलेंस हो गया, प्रोवाइड इक्वेशन चाहिए। प्रोवाइड कौन प्रोवाइड कर रहा है, देखो ये दो कंपोनेंट हमें प्रोवाइड करेगा नेसेसरी Centripetal Force. तो मैं क्या लिख सकता हूं, N sine theta plus F R cos theta provides necessary centripetal force, that is mv square by r. Is that clear to you class? अब एफ आर की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, म्यू एस इंटू एन। तो पहले एफ आर की जगह पे म्यू एस इंटू एन लिखना है। तो प्यार से देखो न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों में से एन कॉमन आ जाएंगे। First equation and second equation में से एन अगर कॉमन आ जाएंगे तो वो कैंसिल कर सकते हैं अगर डिवीजन लिया तो। तो यहाँ पे देखो एन को मैंने कॉमन ले लिया तो ये ऐसा कुछ दिखेगा, यहाँ से भी एन को कॉमन ले लिया तो ये ऐसा कुछ दिखेगा, यस और नो क्लास। अब मैं इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड करता हूँ, क्या equation two divide equation one, what we get. यहाँ तो एन एन कैंसिल हो जाएगा, सो बचेगा क्या, sine theta plus mu S cos theta upon cos theta minus mu S sine theta is equal to M M get cancel, तो V square upon R G जो हमारा रेगुलर रिजल्ट है राइट हैंड साइड का। अब मैंने आपको एक डायलॉग मारा था, देखो क्लास, कि कभी भी लाइफ में साइन एंड कॉस अगर एडिशन सब्ट्रैक्शन में कभी भी दिखता है तो हम क्या करते हैं, कॉस वाले टर्म से न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को डिवाइड करते हैं। तो कॉस वाले टर्म से न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को डिवाइड किया तो what we get, sine upon cos is tan theta plus mu S cos cos get cancel, और अपॉन में क्या बचेगा, 1 minus mu S tan theta is equal to V square upon R G. So V is equal to, अब देखो हाँ कितना बड़ा फॉर्मूला होने वाला है, R G into mu S plus tan theta upon 1 minus mu S tan theta. That's it. So this is what V max का फॉर्मूला अगर इंक्लिन, इंक्लाइंड रोड है या Banking of Road पे, जहां पे फ्रिक्शन को भी हमने कंसीडर किया हुआ है। देखो फर्स्ट एक्सप्रेशन था ना जहां पे हमने थीटा क्या लिया था, जीरो लिया था, देर इज नो इंक्लिनेशन। तो इस फॉर्मूला में अगर हमने थीटा को जीरो ले लिया तो tan जीरो is zero, तो ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, तो बचा क्या म्यू एस आर जी, वही तो इसका आंसर था। V max is equal to in this case answer क्या था, V max is equal to in this case answer क्या था, म्यू एस इंटू आर जी, वही तो आंसर यहाँ पे भी मिल रहा है। सेकेंड केस में क्या था आंसर, सिर्फ इंक्लिनेशन लिया था, म्यू को जीरो ले लिया था, तो म्यू को जीरो लिया तो ये जीरो ये जीरो, तो सेकेंड केस का आंसर क्या था, V max is equal to under root R G tan theta, वही तो यहां से भी मिल रहा है। तो ये एक्चुअली जनरलाइज फॉर्मूला हो गया। Is that clear to you class? अब देखो मुझे किसी ने पूछा कि बाबा आपको मेरी फोर्ड कार है तो उसके जो टायर्स है वो मुझे ना बहुत सालों तक यूज करना है, मैं बहुत कंजूस आदमी हूँ, समझो मुझे बहुत साल तक यूज करना है तो मुझे ऑप्टिमम स्पीड से जाना चाहिए। अब वो ऑप्टिमम स्पीड कैसे मिलेगा, तो ये कंडीशन हमें देखनी है जहां पे हम फ्रिक्शन को जीरो कंसिडर करके जो भी वी मैक्स का फॉर्मूला मिलेगा that is what my optimise speed. So optimum speed कभी निकालने बोला यार टायर का वेयर एंड टेयर मिनिमम होना चाहिए तो आपको कौन से स्पीड से जाना चाहिए, ऐसा कभी क्वेश्चन पूछा तो हमें क्या निकालना है, V optimum. And V optimum का फॉर्मूला क्या है, under root R G tan theta. Is that clear to you class? एकदम क्लियर है। और ऑप्टिमम दिया है और उन्होंने थीटा पूछ लिया तो क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ पे स्क्वायरिंग बोथ साइड कर लेंगे तो क्या मिल जाएगा, V square is equal to R G tan theta. So tan theta is equal to V square upon R G. So theta is equal to tan inverse of V square upon R G. तो ऐसे फॉर्मूला आप अपने आप बना सकते हो, येस और no class. Is that clear to you? Is that clear to you? अब देखो एक ना जेई का भी कॉन्सेप्ट यहाँ पे ले लेता हूँ, एंगल ऑफ रिपोज जेई में बहुत यूज होता है। मैंने बोला था ना इस केस में हम मिनिमम स्पीड का भी एक्सप्रेशन देखेंगे, बट उसके पहले एंगल ऑफ रिपोज मतलब क्या, देखो ये फ्लैट सरफेस है, दिख रहा है, और ये ऑब्जेक्ट रखा है, तो अब भी एट रेस्ट है। अब मैं ना इसको नीचे वाले बेस को इंक्लाइन करते जाता हूँ, इंक्लाइन करते जाता हूँ।
रिमोट हिला तो इस एंगल पे रिमोट हिला ना, that angle is called angle of repose. मतलब क्या, minimum angle at which object start slipping, तो वो उसे, उस एंगल को क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ रिपोज। अब केस देखो क्लास, ये सेम सिनारियो है, सिर्फ यहाँ पे क्या है, theta is greater than angle of repose. मतलब क्या, उस एंगल ऑफ रिपोज जो था उससे ये इंक्लिनेशन बड़ो है। मतलब क्या, अगर कार ऐसे ही रेस्ट में रहेगा तो वो स्लिप मारेगा। Are you getting me class, is that clear to you? तो इन दिस सिनारियो हमें ना वी मैक्स नहीं फाइंड करना है, हमें क्या फाइंड करना है, वी मीन फाइंड करना है। मतलब मिनिमम स्पीड कुछ तो चलेगा कि बाबा जिससे वो कार रोड पे रहेगा, यस और नो क्लास। अदरवाइज वो क्या वैली में चला जाएगा स्लिप करते करते, यस और नो क्लास। तो वो हमें मिनिमम स्पीड देखना है। मैंने क्या बोला था आपको, मिनिमम स्पीड के लिए क-, क्या कॉन्सेप्ट है, नेचुरली इंटेंशन कार का कहाँ पे होगा, अलोंग that slope, तो फ्रिक्शनल फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लेना होगा। बाकी सारा mg force and normal reaction ditto ditto same class. Is that clear to you? देखो बहुत इंटरेस्टिंग है हाँ ये। अब इसको फिर से वही देखो, ये एंगल थीटा, यहाँ पे ये एंगल थीटा है, तो थीटा का ये एडजेसेंट कंपोनेंट मतलब ये क्या हो गया, एन कॉस थीटा, ये क्या हो गया, N sine theta. F R का ये क्या है, कॉस कंपोनेंट है, तो ये एफ आर कॉस थीटा, और ये क्या बन गया, F R sine theta. Is that clear to you? अब यहाँ पे भी वही बैलेंस एंड प्रोवाइड इक्वेशन। अब देखो कौन किसको बैलेंस कर रहा है, N cos theta and F R sine theta balances M G. तो मैं ऐसा लिख दूं, बैलेंस इक्वेशन क्या आ जाएगा, N cos theta plus F R की जगह पे म्यू एस इंटू एन लिख दूं, mu S into N sine theta balances M G force. यहां से मैं अगर एन को कॉमन ले लिया तो ये ऐसा कुछ तो दिखेगा, यस और no class. Second, necessary centripetal force कौन प्रोवाइड करेगा वो देखते हैं, प्यार से देखो। ये कर्व रोड ऐसा है तो टुवर्ड सेंटर कौन जा रहा है, एन साइन थीटा, तो टुवर्ड सेंटर जाने वाला positive and away from centre जाने वाला नेगेटिव, मतलब उनका रिजल्टेंट क्या मिल जाएगा, N sine theta minus F R cos theta. F R को मैं म्यू एस इंटू एन लिख दूं, that provides what necessary centripetal force M V square by R. फिर से एन को कॉमन ले लिया तो यह ऐसा कुछ तो दिखेगा, यस और no. Equation 2 divide by equation 1, once again वही procedure class. So what we get, N, अरे एन तो कॉमन ले लिया था ना, तो क्या मिल गया, एन एन गेट कैंसिल, तो sine theta minus mu S cos theta upon cos theta plus mu S sine theta. Yes और नो क्लास? देखो हाँ अच्छा है concept. Is equal to M M get cancel, V square upon R G. वही डायलॉग फिर से, साइन कॉस कभी भी दिखेगा लाइफ में तो हमें क्या करना है, कॉस को कॉमन निकालना है। So what we get, tan theta minus mu S upon 1 minus mu S tan theta is equal to V square upon R G. Therefore V mean is equal to R G into, सब कुछ स्क्वायर रूट में होगा, यस और no class, R G into tan theta minus mu S upon 1 minus, ये माइनस नहीं प्लस है, sorry for that, 1 plus mu S tan theta. देखो क्लास, वी मैक्स का फॉर्मूला क्या था, same ditto ditto same R G, बस यहाँ पे क्या था, tan theta plus mu S upon 1 minus mu S tan theta. देखो मैक्सिमम के लिए डिनोमिनेटर छोटू चाहिए, इसीलिए डिनोमिनेटर में माइनस है, एंड न्यूमरेटर मोटू चाहिए तो न्यूमरेटर में प्लस है। मिनिमम के लिए क्या चाहिए, डिनोमिनेटर मोटू चाहिए तो डिनोमिनेटर में प्लस है। Are you really getting me class? ये समझ में आ गया है फंडा, पूरा कॉन्सेप्चुअल गया है। अगर इतना कॉन्सेप्चुअली गए तो और एक कॉन्सेप्ट लेते हैं। देखो क्लास, आपने फॉर्मूला 1 देखा, वहां पे ना कार मस्त में स्पीड में रहती है एंड कभी-कभी अचानक ऐसा पॉइंट आ जाता है वो कार ना फ्लिप मारने लगती है। Is that clear? उसे बोलते हैं ओवर टर्निंग। देखो आप बॉलीवुड के पक्के फैन होंगे तो रोहित शेट्टी के मूवीज देखो, कोई भी मूवी देख लो, गोलमाल की कोई भी सीरीज, उसमें कार को गोल गोल घुमाते हैं ना वो, एंड वाट लगा देते हैं, यस और no. That is what over turning. Are you getting me class? तो वो सिर्फ मैं फॉर्मूला बता के रखता हूँ। देखो फॉर्मूला 1 की कार का आप स्ट्रक्चर देखोगे तो ये ऐसा कुछ तो होता है ना। मुझे क्या बताना था कि ये अगर सेंटर ऑफ मास होगा तो सेंटर ऑफ मास से ये ग्राउंड है, तो ये इसे मैंने एच बोल दे दिया। Is that clear to you? And ये सेंटर से टायर का distance, that is what a distance. दोनों पैरामीटर समझ में आ चुके हैं। तो हमें फॉर्मूला 1 कार को देखा होगा तो आपको समझा होगा कि एच मिनिमम होता है, इसीलिए वो बुटकू कार होती है, एकदम छोटू सी कार होती है, यस और नो। वो ड्राइवर तो ऑलमोस्ट सो के चलाते हैं यार, इतनी कम जगह होती है, यस और नो, हाइट ही नहीं होता, और ब्रॉडर बहुत होती है यार। Is that clear to you? अरे इतना ब्रॉड होता है कि बाबा अगर अपने रोड पे से चलेंगे तो आदमी को चलने को भी जगह नहीं मिलेगा, इतना ब्रॉड होता है। Are you getting me class? इसीलिए देखो रॉयल कार्स होते हैं, लग्जरियस, अरे करोड़ में जो रहते हैं वो सारे कार्स देखो ब्रॉड होते हैं, because उससे ना स्टेबिलिटी बहुत अच्छा मेंटेन्ड होता है। तो ओवर टर्निंग का, वी ओवर टर्निंग का फॉर्मूला क्या होता है? देखो हाँ क्लास, वही पैटर्न अंडर रूट में आर जी, बट प्यार से देखो ए अपॉन एच, ए जितना बड़ो रहेगा उतना वी ओवर टर्निंग मैक्सिमम, और एच जितना छोटू रहेगा उतना V over turning maximum. Are you getting me class? इसके ऊपर जेई का बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बन चुके हैं। Are you getting me? कितना सिंपल फॉर्मूला है। अब आप बोलोगे derivation, at this moment derivation की जरूरत नहीं है, आप ये दिमाग में फिट कर लो। Is that clear to you? यहाँ पे हमारा बैंकिंग का पूरा एक्सप्रेशन खत्म हो जाता है। अब नेक्स्ट एप्लीकेशन देखो क्लास, Conical Pendulum का। इस पेंडुलम दिख रहा है, उसको मैंने स्ट्रेच किया एंड मंदिर में हम घंटा कैसे बजाते हैं वैसे अगर मैंने फोर्स अप्लाई किया तो ये ऐसा गोल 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 घूमते ही रहेगा। यस और no, it's like this. तो ये कोन बनते जा रहा है ना, that's why इसे क्या बोला, Conical Pendulum. अब इसकी डायग्राम देखो क्लास, एमजी फोर्स डाउनवर्ड ही एक्ट करेगा। अब यहाँ पे नेसेसरी centripetal force कौन प्रोवाइड करने वाला था? अरे हमने स्ट्रिंग एंड वो पत्थर का एग्जांपल लिया तो, तो टेंशन इन द स्ट्रिंग ना, तो टेंशन कैसे होता है? टेंशन का डायरेक्शन ऐसा होगा या अपोजिट में होगा? तो याद रखो ये टैगलाइन, टेंशन ऑलवेज देने का, तो ये रिजिड सपोर्ट से ऑलवेज अवे रहेगा, यहाँ से देखेंगे तो ऑलवेज अवे रहेगा। Is that clear to you? तो with respect to this bob tension in this direction, ये एंगल थीटा है तो ये भी एंगल थीटा ही होगा, यस और नो क्लास। तो टेंशन को मैंने रिजॉल्व कर दिया, सो what we get, ये टेंशन का देखो ना ट्रायंगल बनेगा तो थीटा का ये एडजेसेंट है तो ये क्या बनने वाला है, टी कॉस थीटा, और इसे क्या बोल देंगे, टी साइन थीटा। फिर से वही नाटक, बैलेंस एंड प्रोवाइड इक्वेशन। तो फर्स्ट इक्वेशन देखो, बैलेंस इक्वेशन क्या मिलने वाला है, कौन किसको बैलेंस कर रहा है, तो we can say T cos theta balances M G force, yes और no class, and the T sine theta provides necessary centripetal force. So this is what equation number 1 and equation number 2. अब हमें फर्स्ट क्या फाइंड करना है, देखो ये पेंडुलम है, पेंडुलम, तो पेंडुलम में हमें क्या फाइंड करना होता है, टाइम पीरियड। क्या फाइंड करना होता है, टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड कैसे फाइंड कर सकते हैं, देखो क्लास, एक कंप्लीट साइकिल के लिए, मतलब देखो ना रोटेट, एक कंप्लीट रोटेशन के लिए लगने वाला time is time period, and वो सर्कुलर में घूम रहा है, बॉटम में सर्कुलर में, मतलब एक रोटेशन के लिए कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, that is what Two pi r. So we can write speed is equal to distance upon time, distance upon time. तो यहाँ पे हमें टाइम पीरियड चाहिए ना, तो टाइम एक रोटेशन के लिए लगने वाला time is capital T is equal to distance. Distance कितना है? Two pi r upon V. तो हमें वी की जरूरत है, वी कहाँ से मिलेगा? तो equation two divide by equation one कर देंगे, equation two divide by equation one कर देंगे। So what we get, T T get cancel, sine upon cos is tan theta is equal to M M get cancel, V square upon R G. तो यहाँ से v is equal to under root R G tan theta मिल गया, येस और नो क्लास। तो ये v का वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूं, so what we get, time period t is equal to 2 pi r upon under root में R G tan theta. So this is what our first expression. अब यहाँ पे ना देखो, ये जो पेंडुलम है उसका ये लेंथ है that is what L, radius कितनी है तो that is what R, and ये हाइट कितनी है तो that is what H. Is that clear to you? तो ये एल, एच एंड आर के टर्म्स में मुझे ये एक्सप्रेशन चाहिए। तो पहले आर के टर्म्स में हो गया आंसर। अब देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, ये अगर ट्रायंगल कंसीडर करोगे so sine theta is equal to क्या बोल सकते हो, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, मतलब आर अपॉन एल बोल सकता हूँ, यस और no class. And cos theta is what, adjacent upon hypotenuse, मतलब एच अपॉन एल बोल सकता हूँ। तो ये रिजल्ट्स ना कहाँ पे तो ध्यान में रखने चाहिए। Are you getting me class? अब देखो यहाँ पे मैं आर को ना अंडर रूट में लिख दिया तो कैसे दिखेगा, ये टू पाई तो बाहर ही रहेगा और आर अगर रूट के अंदर गया तो आर स्क्वायर बन जाएगा। So what we get, R G tan theta. तो R R get cancel. So अब एक्सप्रेशन क्या बन गया, टू पाई इंटू रूट के अंदर R upon G. Tan theta को मैं क्या लिख सकता हूं class, sine theta upon cos theta ऊपर गया तो ऐसा हो सकता है, यस और नो क्लास। एंड are को मैं क्या लिख सकता हूं class, L into sine theta. तो आर की जगह पे मैं क्या सब्स्टिट्यूट कर रहा हूं अब, एल इंटू, देखो यहां पे ही लिख देता हूं, T is equal to two pi R की जगह पे अब मैंने क्या लिख दिया, R is equal to L sine theta. So L sine theta into cos theta upon G sine theta. तो साइन थीटा गेट कैंसिल, तो बचा क्या formula, T is equal to two pi under root L cos theta upon G. So this is what our answer in terms of L. In terms of R time period का 2 pi into R upon root में आर जी tan theta था, yes और no class. To you L के टर्म में 2 pi into L cos theta upon G आया। अब बचा क्या एच के टर्म में, तो एल कॉस थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो L cos theta is H, तो तीसरा फॉर्मूला क्या आ गया, 2 pi into under root H by G. So these are what three different formulas. Same parameter के तीन अलग अलग फॉर्मूले, एल के टर्म में, एच के टर्म में, आर के टर्म में। समटाइम्स वो हमें डेटा ऐसा गिवन देता है कि theta is almost tends to zero. Theta almost tends to zero means what? Cos theta is approximately equal to 1. So यहाँ पे एक दूसरा भी फॉर्मूला आ जाता है, t is equal to 2 pi, ये अप्रोक्सीमेटेड फॉर्मूला है, t is approximately equal to 2 pi under root L by G. तो कॉम्पिटिटिव में इसी के ऊपर क्वेश्चन आता है, theta is very very small बोल देंगे एंड टी, uh, टाइम पीरियड निकालना होगा। सो 2 पाई इंटू रूट में L by G. Are you really getting me class? अब एक सेकेंड थिंग है, टेंशन इन द स्ट्रिंग निकालो। क्या क्या क्या? Tension in the string. अब देखो टेंशन इन द स्ट्रिंग को मैं टी डैश बोल दूं, सो टी डैश का फॉर्मूला क्या, कैसे, कैसे मिलेगा? देखो देखो ये हमारे दो फॉर्मूलाज है, this is what T dash T dash. अब यहाँ पे मैंने रेशो ले लिया था तो टी डैश गेट कैंसिल और हमें टैन थीटा मिला था। अब मुझे क्या करना है, देखो टी डैश को प्रिजर्व करना है एंड थीटा को एलिमिनेट करना है। सो, मेरे पास टेक्निक क्या है, स्क्वायर कर दूं दोनों का एंड ऐड कर दूं तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर करने के बाद देखो फर्स्ट इक्वेशन का स्क्वायर किया तो क्या मिलेगा, टी डैश का square into cos square theta is equal to M square G square, and second equation is T dash का square into sine square theta is equal to M square V raise to four upon R square. यहाँ पे मैं we raise to four को वी स्क्वायर होल का स्क्वायर भी तो बोल सकता हूँ। अब दोनों को ऐड कर दो, so what we get, T dash का स्क्वायर कॉमन आ जाएगा एंड बचेगा क्या, sine square theta plus cos square theta is 1, तो मैं नहीं लिख रहा हूं। और यहाँ पे क्या मिल जाएगा, M square G square plus M square upon R square into V square whole का स्क्वायर, यस और no class. But we know that V square is equal to क्या है, R G tan theta. So यहाँ पे वी स्क्वायर की जगह पे आर जी टैन थीटा में सब्स्टिट्यूट कर दूं तो what we get, R G tan theta का स्क्वायर मतलब R square G square tan square theta, yes और नो क्लास? तो यहाँ से R square R square get cancel, M G square common आ जाएगा and one plus tan square theta is what, M G square, sorry M square G square common आ जाएगा। So one plus tan square theta is nothing but sec square theta. तो ये मेरा टी डैश का स्क्वायर हो गया, so T dash is equal to M G sec theta. So this is what expression for tension in the string. देखो पेंडुलम वाले एप्लीकेशन में हमें दो चीज़ें पता होनी चाहिए थी, वो दोनों चीज़ें अच्छी तरह से दिमाग में फिट हो चुकी है। एक तो टेंशन इन द स्ट्रिंग, वो हमने अभी लास्ट में कैलकुलेट किया, एंड सबसे इंपॉर्टेंट देखो ना पेंडुलम है तो time period is the most important parameter ना, तो टाइम पीरियड का in terms of R, in terms of L and in terms of H सारे फॉर्मूलाज डिराइव कर दिए।